अस्सलामुअलैकुम, I hope everyone is doing great. आज हम जम्मू एंड कश्मीर जीके का एक और टॉपिक कंप्लीट करेंगे जो कि है crops of Jammu and Kashmir. And as usual we will complete this topic also in one shot. Topic पे आने से पहले एक ज़रूरी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो कि है नोट मेकिंग के रिलेटेड। एक दोस्त ने काफ़ी बार ये कमेंट किया कि सर आप हमारे साथ नोट मेकिंग पे कुछ टिप्स शेयर कीजिए जिससे हमारी हेल्प हो जाए। तो ये उस दोस्त के लिए भी हैं टिप्स और आप सब के लिए भी हैं। जब भी आपको किसी टॉपिक पे नोट्स बनाने होंगे तो आप क्या करोगे, आप ए फोर साइज शीट्स पे नोट्स बनाओगे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि अगर आप ए फोर साइज शीट्स का एक बंडल मार्केट से लाओगे उसमें I think 500 pages होते हैं और इसकी कॉस्ट है 200 रुपीज़ ओनली। अगर आप 200 की दो नोटबुक्स लाओगे तो उसमें आपको हार्डली 100 या 150 पेजेस मिलेंगे, मान लो 200 भी पेजेस मिले, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको 200 रुपीज़ में 500 पेजेस मिलते हैं, 500 शीट्स मिलते हैं रादर, ठीक है। ये आपको मतलब अफोर्डेबल भी रहेगा और जब आप इस पर नोट्स बनाओगे और फिर रिवाइज, रिवाइज जब आप करोगे तो बीच में आपको वो लाइंस नहीं दिखेंगी जो आपको पेज पे, जो नोटबुक का पेज होता है उस पर जो लाइंस वगैरह होती हैं वो आपको नहीं दिखेंगी और आपको रिवाइज करने में काफ़ी आसानी होगी, ठीक है। अब मान लो आपको किसी टॉपिक पे नोट्स बनाने हैं तो या तो आप कोई बुक कंसल्ट करोगे या तो आप कोई वीडियो देखोगे। अब मान लो आपने कोई वीडियो देखा उस टॉपिक के रिलेटेड, सबसे पहले आप पूरा वीडियो देखोगे और जो जो कॉन्सेप्ट उस वीडियो में है उस कॉन्सेप्ट को आप समझने की कोशिश करोगे। Once you have gone through the whole video और आपने पूरा कॉन्सेप्ट समझ लिया, उसके बाद आप नोट्स बनाना स्टार्ट करोगे इस टॉपिक पे। तो मान लो मैंने आपको दो पेजेस बताए, मैंने इन दो पेजेस में से बहुत कुछ बताया, लेकिन आपको लगता है कि काम के मतलब काम की बस 4 से 5 चीज़ें ही हैं इन दो पेजेस पे, तो आप बस उन 4 से 5 जो चीज़ें आपकी काम की हैं बस उन्हीं को अपने वर्ड्स में नोट डाउन करो ए फोर साइज शीट पे, ठीक है। अगर आपको लगता है कि अब इन 4-5 चीज़ों को भी याद करने के लिए मुझे कोई ट्रिक चाहिए तो आप कोई थंब रूल अपने दिमाग से बना सकते हो जिससे आपको ये चीज़ अब याद हो जाए, ठीक है। और मान लो आपने कोई मॉक टेस्ट दिया और इसी टॉपिक पे कोई क्वेश्चन आया और वो क्वेश्चन आपको नहीं आया, लेकिन आपने तुक्के से या फ्लूक से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। जब आप सॉल्यूशंस देखोगे पूरे सारे क्वेश्चंस का, तो इस क्वेश्चन को आप इस टॉपिक के जो नोट्स आपने बनाए थे एज वन लाइनर ऐड कर दोगे उन नोट्स में।
ये वहाँ भी अप्लाई होगा जहाँ पे मान लो इस टॉपिक रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया था और आपने वो क्वेश्चन स्किप कर दिया, आपने वो मॉक टेस्ट में वो क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं किया बिकॉज आपको आंसर नहीं पता था और आपको गेस भी नहीं करना था। जब आप सोल्यूशंस देखोगे उस टाइम मॉक टेस्ट का, आप उस क्वेश्चन का जब सोल्यूशन देखोगे उसको भी आप एज वन लाइनर इस इन्हीं अपने नोट्स में ऐड कर दोगे। इन वन गो नोट्स कभी अच्छे नहीं बनते हैं, ठीक है। वक्त के साथ साथ आपके नोट्स किसी टॉपिक के रिलेटेड बेटर हो जाएंगे बिकॉज आप मे बी कभी कभार इस टॉपिक पे एक वीडियो देखोगे, कभी कोई और वीडियो देखोगे, कभी कोई बुक देखोगे, तो जहाँ जहाँ से भी आपको लगता है कि इस टॉपिक के रिलेटेड मुझे इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलती हैं, उन सारी चीज़ों को आपको नोट डाउन करना है, ठीक है। तभी आपके नोट्स कॉम्प्रहेंसिव बनेंगे और तभी एग्जाम में उन नोट्स से आपको हेल्प होगा। अगर आप उनसे फिर, अ, प्रिपरेशन करोगे, उन नोट्स को आप रिवाइज करोगे दो तीन बार, तो एग्जाम में you will be able to recapitulate most of the, uh, जो आपने कंटेंट लिखा है नोट्स पे, आप एग्जाम में वो रिकैप्चुलेट कर पाओगे और आप क्वेश्चन को भी आराम से आंसर कर पाओगे एग्जाम में, ठीक है। ये थी कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स नोट मेकिंग पे, ठीक है। आई होप इनसे आपकी हेल्प हो जाएगी नोट मेकिंग में, ठीक है। Now we will come to the main topic. सबसे पहले हम देखेंगे इंपॉर्टेंट फ्रूट्स जो कि जम्मू एंड कश्मीर में ग्रो होते हैं, और इसमें जो पहला फ्रूट है वो है एप्पल, ठीक है। कश्मीर पूरी दुनिया में एप्पल के लिए फेमस है, ठीक है। और इंग्लिश में भी एक कोट है, you are the apple of my eye. English Urdu में क्या बोलते हैं? आंख का तारा, ठीक है। मेरी आंख का तारा, बुढ़ापे का सहारा, वही apple of my eye. Jammu and Kashmir में 113 वैरायटीज ऑफ एप्पल ग्रो की जाती हैं, लेकिन इन 113 में से कुछ ही वैरायटीज कमर्शियल स्केल पे ग्रो की जाती हैं। वो वैरायटीज कौन-कौन सी है? शीरीन, फिरदौस, डिलीशियस, अम्बरी, त्रियल, महाराजी, केसर एंड रॉयल मिश्री, ठीक है। ये वैरायटीज आपको याद रखनी है because these are the varieties of apple that are grown on a commercial scale in Kashmir, ठीक है। एक बार फिर से मैं आपको ये नाम्स बता देता हूं। शीरीन, फिरदौस, डिलीशियस, अम्बरी, त्रियल, महाराजी, केसर एंड रॉयल मिश्री, ठीक है। ये नाम आपको याद रखने हैं। जो सबसे पॉपुलर वैरायटी है कश्मीरी एप्पल की वो है अम्बरी, ठीक है। और इसी अम्बरी वैरायटी ऑफ कश्मीर को किंग ऑफ कश्मीरी एप्पल भी बोलते हैं। Ambari variety of apple is known as king of Kashmiri apple, ठीक है। और जो शोपियां डिस्ट्रिक्ट है, Shopian district, it is known for Ambari variety of apple. पूरी दुनिया में शोपियां अम्बरी वैरायटी ऑफ एप्पल के लिए जाना जाता है।
और शोपियां डिस्ट्रिक्ट को, शोपियां डिस्ट्रिक्ट को हार्ट ऑफ, शोपियां डिस्ट्रिक्ट को हार्ट ऑफ अम्बरी प्रोडक्शन के नाम से भी पूरी दुनिया में जाना जाता है। Shopian district is known as heart of ambari production all over the world. ठीक है, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। During the reign of Avanti Varman, Avanti Varman के टाइम पे, अवंती वर्मन कौन थे? Avanti Varman, he was the founder of, he was the founder of Utpala dynasty. He was the founder of Utpala dynasty. और अवंती वर्मन के टाइम पे सोपोर को एस्टैब्लिश किया किसने? उत्पाला डायनास्टी के एक इंजीनियर थे एंड इरिगेशन मिनिस्टर जिनका नाम था सुया। ठीक है, and he established Sopore, uh, in 1880। ठीक है, और ये जो सोपोर टाउन है it was originally called Suyapur and with the passage of time ये सुयापुर क्या बन गया? ये सुयापुर बन गया सोपोर। ठीक है, और ये जो सोपोर टाउन है it has the second largest wholesale market in Asia. Asia का सेकेंड लार्जेस्ट होलसेल मार्केट कहाँ पे है? सोपोर टाउन में। एंड सोपोर टाउन का निकनेम है एप्पल टाउन ऑफ कश्मीर। ठीक है, which among the following is known as apple town of Kashmir. अगर कभी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपको दिखता है तो आपको सीधा क्या मार्क करना है? आपको सोपोर टाउन मार्क करना है। और सोपोर टाउन किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? सोपोर टाउन आता है डिस्ट्रिक्ट बारामूला में। ठीक है, I hope ये पॉइंट भी आपको समझ आ गया कि ये मैंने यहाँ पे क्यों मेंशन किया था। ठीक है, सर वॉल्टर आर लॉरेंस, इन्होंने एक फेमस बुक लिखी है द वैली ऑफ कश्मीर 1895 में, और इस बुक में इन्होंने एक सेंटेंस लिखा है, वो ये है कि Kashmir is a fruit producing country. कभी अगर एग्जाम में ये सीधा एक सेंटेंस आ जाता है तो आपको ये, आपसे ये मतलब पूछा जाएगा कि ये सेंटेंस किसने लिखा है। तो ये सेंटेंस किसने लिखा है? सर वॉल्टर आर लॉरेंस। और कहाँ पे लिखा है? उनकी एक बुक थी जिसका नाम है द वैली ऑफ कश्मीर, और ये इन्होंने लिखी है 1895 में। और इसी बुक में इन्होंने लिखा है कि Kashmir is a fruit producing country. ठीक है, I hope ये भी आपको समझ आ गया। कुछ और इंपॉर्टेंट वैरायटीज ऑफ एप्पल जो कि कल्टीवेट होती हैं कश्मीर में, golden delicious, Hazratbal, red delicious, American Trial और कुछ अदर वैरायटीज ऑफ एप्पल जो कि last years, last few years में कश्मीर में इंट्रोड्यूस हुई हैं, उनका नाम है crimson, Bulgarian, M nine and other H D varieties. ठीक है, ये सारे नाम आपको याद रखने हैं एग्जाम पर्पस के लिए।
जो हजरत बल है, Hazrat Bal variety of apple, it is the oldest variety of apple cultivated in the valley and is mostly consumed domestically. यानी कि जो हजरत बल है, हजरत बल वैरायटी ऑफ एप्पल, ये ओल्डेस्ट वैरायटी है कश्मीरी एप्पल की और इसको डोमेस्टिकली कंज्यूम किया जाता है, यानी कि within the boundaries of UT इसको कंज्यूम किया जाता है और जो इनको इस वैरायटी को स्टेट मतलब यूटी के बाहर इसको एक्सपोर्ट नहीं किया जाता, ठीक है। जो क्विंस है इसको कश्मीरी में बोलते हैं बमचूंट, ठीक है। Quince is known as बमचूंट इन कश्मीरी, ठीक है। और जो बारामूला डिस्ट्रिक्ट है, it is the largest producer of apple in Jammu and Kashmir. Baramulla district is the largest producer of apple in Jammu and Kashmir. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। चेरी, जम्मू एंड कश्मीर चार वैरायटीज ऑफ चेरी प्रोड्यूस करता है, जिनका क्या नाम है? चेरी को कश्मीरी में गिलास बोलते हैं। ये वो गिलास नहीं है जिससे आप पानी पीते हो, it is the name of a fruit. English में जिसको आप चेरी बोलते हो, कश्मीरी में उसी फ्रूट को हम गिलास बोलते हैं, ठीक है। और जम्मू एंड कश्मीर में इसकी चार वैरायटीज को प्रोड्यूस किया जाता है। वो वैरायटीज कौन कौन सी है? वो वैरायटी है डबल, मखमली, मिश्री एंड इटली, यानी कि cherry double, cherry मखमली, cherry Mishri and cherry Italy. These are the four varieties of cherry that are produced in Kashmir, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है एग्जाम पर्पज के लिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और रिसेंटली एक न्यूज आई थी, वो ये थी कि Kashmir exports first commercial shipment of Mishri variety of cherry to Dubai. Jammu and Kashmir ने, अ, पहली कमर्शियल शिपमेंट किन की? मिश्री वैरायटी ऑफ चेरी एक्सपोर्ट की, कहाँ की? दुबई, यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ठीक है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम आते हैं ग्रेप्स पे, ठीक है। एक विलेज है जिसका नाम है रिपोरा, ठीक है। It is a village known for its grapes. और ये विलेज किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? ये विलेज आता है डिस्ट्रिक्ट गांदरबल में, ठीक है। Ripora village is in district Ganderbal and it is a village which is known for its grapes, ठीक है। ये आपको याद रखना है। नोन फॉर इट्स ग्रेप्स जो अभी हमने बताया, this village has a mention in the first volume of Tarikh Hasan. It is one of the most reliable historical accounts about Kashmir. Tarikh Hasan एक बुक है, ठीक है, और उसमें इस विलेज का जिक्र आया है, रिपोरा विलेज का, जो कि है गांदरबल में, and this village is known for its grapes, ठीक है। और एक खास बात क्या है रिपोरा ग्रेप्स की? इनकी खास बात यह है कि they are ready when fresh grapes are not available anywhere in the world except Italy. दुनिया में तब दो ही जगह पे फ्रेश ग्रेप्स मिलते हैं, ठीक है। मतलब जो विंटर होता है वहां दुनिया में दो ही जगह पे फ्रेश ग्रेप्स मिलते हैं, एक है इटली और दूसरा है रिपोरा जो कि है गांदरबल में। यही दो, ये दो जगह है दुनिया में जहां पे आपको फ्रेश ग्रेप्स तब मिलेंगे जब दुनिया में कहीं पे फ्रेश ग्रेप्स आपको नहीं मिलते हैं, ठीक है। कहा जाता है कि जब महाराजा हरि सिंह को एक बार विंटर में फ्रेश ग्रेप्स दिए गए तो ही वाज सरप्राइज्ड, ठीक है। और ये जो ग्रेप्स है रिपोरा विलेज के, इनको तब अटेंशन मिली जब किसी इंसान ने इन ग्रेप्स को गिफ्ट किया, किसको? राय बहादुर ठाकुर जनक सिंह, जो कि मिलिट्री जनरल थे महाराजा हरि सिंह के, ठीक है। और वो इन ग्रेप्स की क्वालिटी से इतना इंप्रेस हो गए कि इन्होंने उस इंसान से पूछा कि ये ग्रेप्स कहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। और जब उनको बताया गया कि गांदरबल में एक विलेज है जिसका नाम है रिपोरा, ये वहां के ग्रेप्स हैं, तो उन्होंने most of the fertile area इस एरिया में परचेज किया और वहां पे न्यू वैरायटीज ऑफ ग्रेप्स वहां पे उन्होंने ग्रो करना स्टार्ट की, ठीक है। और जनक सिंह ने यहां पे एक बंगला भी बनवाया जिसका नाम बंगली बाग था, ठीक है। और इस बिल्डिंग की अभी जो रेमिनेंट्स है, यानी कि जो वहां पे फिर उसका ढेर वगैरह है, वो अभी भी इस जगह पे एग्जिस्ट करता है। ऑल राइट, ये भी आपको याद रखना है। और कुछ कमर्शियल वैरायटीज जो इस एरिया में ग्रेप्स की ग्रो होती है वो है हुसैनी। इस हुसैनी को ईरान से इंपोर्ट किया गया है। Hussaini variety of grapes has been imported from Iran. और एक और वैरायटी है Sahibi, it has been imported from Hyderabad. Hussaini variety of grapes को इंपोर्ट किया गया है ईरान से और साहिबी वैरायटी को इंपोर्ट किया गया है हैदराबाद से, ठीक है। ऑल्सो एक वैरायटी है किशमिश, एक है अनाबिशाई, एक है रूबी वैरायटी, ठीक है। और जो डिपार्टमेंट है हॉर्टिकल्चर का, it has now got Thompson seedless variety for raisin. ये जो किशमिश वगैरह बनाने के लिए जो ग्रेप्स यूज होते हैं वो कौन सी वैरायटी है? थॉम्पसन सीडलेस वैरायटी। और डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर ने इसको भी इंट्रोड्यूस किया है। लेकिन क्या है, जो टेक्निकल जो लोग जो टेक्निकल सपोर्ट है उसकी मतलब लैक ऑफ टेक्निकल सपोर्ट की वजह से जो रेजन्स मतलब जो किशमिश वगैरह बनाने की प्रोसेस है उसमें काफ़ी हिंड्रेंस पैदा हुई है, ये लोकल्स का कहना है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। अब हम आते हैं पियर पे, यानी कि जिसको कश्मीरी में बोलते हैं टंग, ठीक है, और उर्दू में बोलते हैं नाशपाती।
जो पियर है it is produced mainly in Uri, Baramulla and Budgam. और इसकी वैरायटीज क्या है? Nak and Babu Gosha types of pear, they contribute 85 to 95% of the total pear production. यानी कि जितने भी जम्मू एंड कश्मीर में पियर्स प्रोड्यूस होते हैं उनमें नाक और बाबू गोशा 85 टू 95% होते हैं, ठीक है। और जो बाबू गोशा है, Babu Gosha variety of pear, it alone accounts for 50 to 60% of the pear harvest and it is the driving force behind the pear economy. यानी कि नाक और बाबू गोशा दो वैरायटीज हैं पियर की, ये कंट्रीब्यूट करती है 85% ऑफ the पियर प्रोडक्शन, लेकिन जो इसमें बाबू गोशा है it alone accounts for 50 to 60% of the pear harvest, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और जो दो एरियाज हैं फेमस फॉर पियर प्रोडक्शन वो क्या है, एक है उड़ी बारामुल्ला एंड दूसरा है बडगाम डिस्ट्रिक्ट। ऑल राइट। और बीच में एक न्यूज आई थी कि Sher Kashmir university of agricultural sciences and technology इसने इंट्रोड्यूस किए हाई डेंसिटी पियर्स, ठीक है। वो कौन कौन से वो भी हम देखेंगे। वो हैं early desire, Lucas, William Bartlett and conference. ये four high density varieties of pear introduce की Sher Kashmir university of agricultural sciences and technology, जिसको बोलते हैं स्कॉस्ट कश्मीर, ठीक है। ये चार high density varieties of pear भी आपको याद रखनी है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, Bauer Hardy is also a variety of pear which is grown in Kashmir, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ऑल राइट, मूविंग अहेड, इसके बाद हम बात करेंगे वॉलनट्स पे। लोकली नोन एज कश्मीरी में वॉलनट को डोन बोलते हैं, ठीक है। और कश्मीरी वॉलनट्स आर ऑर्गेनिक, ये इनका यूनिक सेलिंग पॉइंट होता है। It is unique USP of the walnuts of Kashmir. वो क्या है, इनका यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या है? No sprays and fertilizers are used in their cultivation. ना ही इन पे कोई स्प्रे किया जाता है और ना ही किसी फर्टिलाइजर का यूज होता है वॉलनट्स के, जो कश्मीरी वॉलनट्स होते हैं उनको ग्रो करने में ना ही कोई स्प्रे यूज किया जाता है और ना ही कोई फर्टिलाइजर यूज किया जाता है, ठीक है। और कश्मीर में थ्री वैरायटीज ऑफ वॉलनट्स मिलती हैं या ग्रो की जाती हैं। एक है Kagzi, large nut with thin shell, एक है बुर्जी, Burzul, it is a medium size nut, एक है वोंट जो कि बहुत हार्ड होता है and it is mainly use to extract oil. यानी कि three varieties of walnuts are grown in Kashmir, Kagzi, Burzul and won't, ठीक है। और एक टिपिकल वॉलनट ट्री जो कश्मीर में ग्रो होती है, it takes thirteen to fifteen years to fetch the first crop, यानी कि तेरह से पंद्रह साल एक, एक टिपिकल वॉलनट ट्री को लगते हैं पहला फसल देने में, ठीक है। अब तो काफ़ी हाइब्रिड वगैरह आए हैं, वो बहुत जल्दी अ, पहला क्रॉप देते हैं, लेकिन ये एक टिपिकल वॉलनट ट्री की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। I hope ये पॉइंट भी आपको समझ आ गया।
ये <clears throat> मैंने इमेज लगाई है वॉलनट्स की, ठीक है। ये इन पे एक ग्रीन शेल होती है, जब ये पक जाते हैं तो इसमें क्रैक्स प्रोड्यूस होते हैं, उसके बाद आपको वॉलनट दिखता है जो मार्केट में नॉर्मली अवेलेबल होता है, ठीक है। Apricot, apricot is the first and lone produce in Ladakh, ठीक है। एप्रिकॉट कहाँ की प्रोड्यूस है? लद्दाख की। And apricots are found in both the districts of Ladakh. एक है कारगिल, दूसरा है लेह, यानी कि कारगिल में भी एप्रिकॉट्स मिलती है और लेह में भी एप्रिकॉट्स मिलती हैं या प्रोड्यूस होती है। However the best quality is produced in Kargil, लेकिन जो बेस्ट क्वालिटी ऑफ एप्रिकॉट है वो कहाँ पे प्रोड्यूस होती है? वो प्रोड्यूस होती है कारगिल में। और ये कहा जाता है कि there are 40 varieties of apricots in Ladakh region. Ladakh region में 40 वैरायटीज ऑफ एप्रिकॉट्स को ग्रो किया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज ऑफ एप्रिकॉट्स क्या-क्या हैं? एक है हलमन, दूसरा है रक्से कार्पो, तीसरा है क्वेटा और चौथा है Newcastle. Halman, Rukse Karpo, Quetta and Newcastle are some of the important varieties of apricots that are produced और ग्रोन इन लद्दाख। ऑल राइट, ये भी आपको याद रखना है। ये कुछ यहाँ पे मैंने इमेज लगाई है ड्राई एप्रिकॉट्स की, ठीक है। और एक न्यूज आई थी कि first time in 35 years Kargil fresh apricots go global. जो कारगिल है इसने एक्सपोर्ट किए 150 केजीज ऑफ एप्रिकॉट्स टू दुबई, ठीक है। कश्मीर ने मिश्री वैरायटी ऑफ चेरी को एक्सपोर्ट किया टू दुबई एंड कारगिल ने 150, ठीक है, 150 केजी ऑफ एप्रिकॉट, अ, एक्सपोर्ट किए टू दुबई। कश्मीर ने भी दुबई और कारगिल ने भी दुबई, लेकिन कश्मीर ने क्या एक्सपोर्ट किया? मिश्री वैरायटी ऑफ चेरी, और कारगिल ने क्या एक्सपोर्ट किया? एप्रिकॉट्स, ठीक है। पीच, कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज पीच की जो कश्मीर में पाई जाती है, ठीक है। एक है सहारनपुरी, एक है पेशावरी, एक है जुलाई अल्बर्टा, एक है रेड ग्लोब और है अल्बर्टा, क्वेटा, ग्लो हेवन और क्रेस्ट हेवन। ये सारी वैरायटीज ऑफ पीच आपको याद रखनी है। एग्जाम में आपको क्वेश्चन आएगा कि red globe is a variety of which of the following fruits, तो वहां पे बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, तो आपको कौन सा ऑप्शन टिक करना है? पीच, ठीक है। इसलिए आपको ये वैरायटीज याद रखनी है। आमंड इन कश्मीर वैली, इसकी कमर्शियल कल्टीवेशन रेस्ट्रिक्ट है कुछ फ्यू एरियाज में, किस किस डिस्ट्रिक्ट के? पुलवामा एंड बडगाम डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। और ये जो आमंड्स हैं, ये जो कश्मीर में जो कहवा फेमस है, ये आमंड्स उसमें भी यूज होते हैं और आमंड्स आमंड मिल्क बनाने में भी यूज होते हैं, बटर बनाने में, ऑयल, फ्लावर, पेस्ट बनाने में यूज होते हैं। और जो फेस सिरम्स होते हैं, फेस पैक्स होते हैं या बॉडी लोशंस होते हैं, हेयर ऑयल्स होते हैं, इनमें भी आमंड का काफ़ी यूज़ होता है। या जो कन्फेक्शनरी आइटम्स मतलब यहाँ पे बनाई जाती है वैली में, उसमें भी आमंड एक्सट्रैक्ट्स यूज़ होते हैं, ठीक है। ये जो कश्मीर वैली है, यहाँ पे जो आमंड्स हैं, it they bloom in the month of March and they represent end of harsh winter. And वो जब स्प्रिंग आता है, ठीक है, ये जो आमंड्स होते हैं, almond trees, they are the first trees to bloom, ठीक है। और ये जो हवा होती है ना फिर स्प्रिंग में कश्मीर में, इसमें इसी की स्मेल होती है, इसकी काफ़ी बढ़िया फ्रेग्रेंस होती है इसकी, हवा में जो मिल जाती है, डिफ्यूज़ हो जाती है, ठीक है। आपको अगर आप कश्मीर आओगे स्प्रिंग में और अगर आप श्रीनगर जाओगे बादामवारी में, ठीक है, ये उसकी पिक्चर है, तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और आपको ये जो एयर है इसकी फ्रेग्रेंस भी आपको फील होगी, ठीक है। अगर आप यहाँ जाओगे, बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है रैनावारी श्रीनगर में, ये गार्डन है बादामवारी। और ये भी आपने याद रखा क्या कि एप्पल के almond blossoms are the first to herald the arrival of spring, यानी कि almond trees they are among the first trees to bloom in the spring, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ये है बादामवारी, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, ये लोकेटेड है बादामवारी, ये लोकेटेड है रैनावारी श्रीनगर में, ठीक है। यहाँ पे आपको आमंड ट्रीज काफ़ी सारी मिल जाएंगी। अब हम आते हैं इंपॉर्टेंट फूड ग्रेन्स पे। सबसे पहले हम देखेंगे राइस, जिसको कश्मीर में बोलते हैं तमुल, ठीक है। It is the most dominant crop in the entire UT and it is the staple food of Kashmir, यानी कि जो कश्मीर वैली है, कश्मीर वैली का स्टेपल फूड कौन सा है, वो है राइस, ठीक है। और जो आर एस पुरा रीजन है जम्मू का, it is famous for it is basmati rice, ठीक है। और इंपॉर्टेंट वैरायटीज ऑफ राइस जो कि कश्मीर में कल्टीवेट की जाती है वो है मुश्क बुज्जी और सेंटेड राइस, जग यानी कि रेड, रेड राइस, कामड, शालीमार, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट वैरायटीज ऑफ राइस जो कि कश्मीर में कल्टीवेट की जाती है, ठीक है। ये जो मुश्क बुज्जी है, it is one of the varieties of rice. Mushk Bujji revival programme it was undertaken by Sher Kashmir University of Agriculture Sciences and Technology, जो इसका mountain research centre for field crops एक इंस्टीट्यूट है, कहाँ पे, खोड़विनी अनंतनाग में। यहाँ पे 2007 में मुश्क बुज्जी रिवाइवल प्रोग्राम चलाया गया, ठीक है। क्या चलाया गया? मुश्क बुज्जी रिवाइवल प्रोग्राम, ठीक है। इस प्रोग्राम में क्या हुआ? इस प्रोग्राम में सीड्स डिस्ट्रीब्यूट किए गए दो एरियाज में, एक संगम जो कि है अनंतनाग में और एक एरिया खान साहिब जो कि लोकेटेड है बड़गाम डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पे कुछ फार्मर्स को सीड्स दिए गए, किसके? मुश्क बुज्जी के, और इनको बोला गया कि आप अपने जो फील्ड्स हैं उनमें यही वैरायटी ऑफ राइस को प्लांट कर दो, ठीक है।
और जब उन्होंने ये प्लांट किया तो ये जो मुश्क बुज्जी है, एरोमेटिक राइस या जिसको सेंटेड राइस बोलते हैं, इसको रिवाइव किया गया इस प्रोग्राम से। और ये जो फार्मर्स थे इनको काफ़ी मतलब मार्केट में इसकी काफ़ी प्राइस आ गई, ठीक है, काफ़ी फायदा हुआ इनको, इनकी इनकम बढ़ गई इसकी, इसकी कल्टीवेशन की वजह से। किसकी कल्टीवेशन की वजह से? मुश्क बुज्जी जो वैरायटी ऑफ राइस है, इसको कल्टीवेट करने के बाद जब उन्होंने मार्केट में उसको सेल किया तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हो गया, ठीक है। और ये जो जग है या रेड राइस है, इसके लिए भी दो साइट्स को चूज किया गया, एक टंगडार जो कि है कुपवाड़ा में और दूसरा खुरहामा जो कि है कुपवाड़ा में। ये दो एरियाज को आइडेंटिफाई किया गया फॉर जग राइस, जहां पे फार्मर्स थे इस इन दो एरियाज में फार्मर्स को जग राइस के सैंपल्स दिए गए, उनको ये बोला गया कि आप अपने फील्ड्स में ये सीड्स को प्लांट करो, ठीक है। जब आप प्लांट करोगे तो मार्केट में मतलब इसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होती है, बिकॉज ये बहुत, अ, मतलब, अ, इंडिजीनियस वैरायटीज ऑफ राइस हैं जो कि कश्मीर में प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। तो ये दो एरियाज भी आपको याद रखने हैं कि जग राइस के लिए कौन दो एरियाज आइडेंटिफाई किए गए थे, ठीक है। ऑल राइट, इसके बाद wheat, it is the staple food in the Jammu plain, ठीक है। जो जम्मू एरिया है वहां पे वीट है स्टेपल फूड, यानी कि युस कनुक आसान सह तत, जैमिक वगैरह ज़्यादा खेवान, मतलब जम्मू, कठुआ, सांबा, ये वीट के जो चपातीज वगैरह रोटीज वगैरह बनाते हैं वही खाते हैं। Its major concentration is in Jammu, Kathua, Udhampur, Rajouri, ठीक है, और in the rest of the districts of Jammu and Kashmir, ठीक है, जो कंडीशंस हैं they are not conducive for the cultivation of wheat, ठीक है। वीट जो वीट है it requires moderate temperature and rainfall during growing season, लेकिन जब इसको इसका हार्वेस्ट, हार्वेस्ट का टाइम आता है इट रिक्वायर्स ब्राइट सनलाइट, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और जो लद्दाख है, लद्दाख में, अ, जो वीट है इसको खरीफ क्रॉप माना जाता है। हालांकि जो वीट है it is a rabi crop, लेकिन लद्दाख में it is a kharif crop because it is sown in the month of May and harvested in the middle of August, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद हम आते हैं मेज पे, ठीक है। एक न्यूज आई थी बीच में कि एक विलेज है जम्मू एंड कश्मीर में, इस पूरे विलेज ने मेज की कल्टीवेशन की। न्यूज क्या थी? न्यूज थी कश्मीर का एक डिस्ट्रिक्ट जिसका नाम है पुंछ, यहां पे एक स्म-, अ, स्मॉल विलेज है जिसका नाम है दिगवर, ठीक है, और इसको क्या नाम दिया गया? मेज ग्रोइंग एरिया, बिकॉज जो यहाँ के लोकल फार्मर्स थे, ठीक है, उनको एक, अ, काफी अच्छी पैदावार मिली किसकी? मेज की, ठीक है। और जो 90% ऑफ द एरिया किसका, ये डिगवर जो स्मॉल विलेज है पुंछ डिस्ट्रिक्ट में, it is under rain fed agriculture, यानी कि, अ, इन-, इनका जो एग्रीकल्चर है it is dependent on rain and maize is the most important kharif crop in the district, यानी कि maize most important kharif crop है किस डिस्ट्रिक्ट का, पुंछ डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है। और ये जो मेज, अ, ये जो मेज क्रॉप है it is used both as food as well as fodder, यानी कि मेज को इंसान भी खाते हैं और एनिमल्स भी खाते हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और बीच में एक न्यूज आई थी जो कि है, है जो जम्मू एंड कश्मीर की गवर्नमेंट है, अ, जम्मू एंड कश्मीर की गवर्नमेंट ने एडवाइस किया था फार्मर्स को कि वो स्वीट कॉर्न ग्रो करे इंस्टेड ऑफ मेज। अगर आप ये न्यूज यहाँ पे देख सकते हो, ये न्यूज क्या है, grow sweet corn not maize, J and K government advises farmers, ठीक है। और इसके लिए ये जो जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट है, जो इसके अंडर एक इंस्टीट्यूट आता है SKUAST, Sher-, Sher Kashmir university of agriculture sciences and technology, ठीक है, इसने दो इंडिजीनियस स्वीट कॉर्न की वैरायटीज डेवलप की। एक का नाम है शालीमार, एक का नाम है Shalimar corn sweet, Shalimar corn sweet, और दूसरे का नाम है शुगर 75। एक का नाम है शालीमार कॉर्न स्वीट और दूसरे का नाम है शुगर 75। ये दो स्वीट कॉर्न की वैरायटीज को डेवलप किया स्कॉस्ट कश्मीर ने, ये एक इंस्टीट्यूट है, और इसी को ग्रो करने के लिए जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने एडवाइस किया बिकॉज ये काफ़ी प्रॉफिटेबल है, ठीक है। लेकिन, अ, जो अभी के टाइम पे ये जो डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट इंपोर्ट करता है sweet corn seeds, sweet corn seeds from Holland, जिसको नेदरलैंड भी बोलते हैं। ये जो डिपार्टमेंट है ये स्वीट कॉर्न की सीड्स को इंपोर्ट करता है कहाँ से, नेदरलैंड से, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद सैफ्रॉन पे बात करेंगे। जो सैफ्रॉन है इसका साइंटिफिक नेम है क्रोकस सैटाइवस, ठीक है। It is known for its flavour and colour, ठीक है। और ये साल में सिर्फ एक बार इसको हार्वेस्ट किया जाता है, ठीक है, लेट अक्टूबर से टिल मिड नवंबर तक, ठीक है। और ये जो सैफ्रॉन है इसकी काफ़ी यूजेस होती हैं, जैसे कि फूड में भी इसको यूज़ किया जाता है, फार्मास्यूटिकल्स में इसको यूज़ किया जाता है, कॉस्मेटिक्स एंड परफ्यूमरी और टेक्सटाइल डाइज में भी इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। और जो कश्मीर में, अ, कहवा होता है उसमें भी, अ, सैफ्रॉन को यूज़ किया जाता है। Lachha, Mongra and Guchhi, these are the three varieties of saffron that are grown in Kashmir, ठीक है। Lachha, Mongra and Guchhi are the three varieties of saffron that are grown in Kashmir. इस पे जो मेरी क्लास फोर्थ की शिफ्ट थी फर्स्ट ऑफ मार्च 2021 की, यही क्वेश्चन आया था कि Lachha, Mongra and Guchhi are the varieties of which of the following. चार ऑप्शन दिए थे और चारों में कौन सा ऑप्शन सही था, सैफ्रॉन, ठीक है।
और जो पाम्पोर एरिया है पुलवामा डिस्ट्रिक्ट का, it is known as the saffron town of Kashmir, यानी कि सोपोर को बोलते हैं एप्पल टाउन और पाम्पोर को बोलते हैं सैफरॉन टाउन, ठीक है। और ये जो कश्मीरी सैफरॉन है इसको जीआई टैग मिला इन जुलाई 2021, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगर आप ये इमेज देख सकते हो तो यहाँ पे कुछ, अ, दो बंदे कलेक्ट कर रहे हैं, जो सैफरॉन के फ्लावर्स होते हैं उनको कलेक्ट कर रहे हैं। और अगर आप इस इमेज में ये जो आप देख पा रहे हो, जिसको मैंने अभी कलर किया, इसको ये जो इस फ्लावर का कौन सा पार्ट होता है, स्टिग्मा एंड स्टैमन, और इसी को फिर ड्राई किया जाता है और यही सैफरॉन होता है, ठीक है। ये सैफरॉन के फील्ड्स हैं कहाँ पे, पामपोर में, ठीक है, कारेवाज, या जिनको कश्मीरी में वुडर्स भी बोलते हैं। कश्मीरी में सैफरॉन को कोंग बोलते हैं, ठीक है, इसको जैफरान भी बोलते हैं और केसर भी बोलते हैं। और इसको जो ट्रेडिशनल डिशेज हैं उनमें भी ऐड किया जाता है during special occasion such as marriages. और जो ईरान है, it grows 90% of the world saffron. Iran जो कंट्री है, दुनिया का 90% सैफरॉन ईरान में ही ग्रो होता है। और जो 5% ऑफ द वर्ल्ड प्रोड्यूस किसका, सैफरॉन का, ये कहाँ पे कल्टीवेट होता है, जम्मू एंड कश्मीर में। और ईरान और जम्मू एंड कश्मीर के बगैर Greece, Afghanistan, Morocco, Spain and Italy, ये कुछ कंट्रीज हैं जो सैफरॉन प्रोड्यूस करती है, लेकिन काफी स्मॉल क्वांटिटीज में, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और एक न्यूज आई थी, वो क्या थी, वो ये थी कि I I S K T C Dussu Pulwama to boost saffron trade, director agriculture. ये क्या है I I S K T C? ये है India international saffron Kashmir trade centre, या आई आई, ठीक है, I I K S T C, India international Kashmir saffron trade centre. ये कहां पे है? ये है दुस्सू पुलवामा में। और ये किस लिए इसको बनाया गया? टू बूस्ट सैफरॉन ट्रेड, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है कि ये सेंटर कहां पे लोकेटेड है, कहां पे लोकेटेड है? दुस्सू पुलवामा, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। इस पे पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट में क्वेश्चन आया था, ठीक है। आप पेपर, वो वाला पेपर उठा के देख लो, आपको वो क्वेश्चन दिख जाएगा। और इसके बाद एक और न्यूज आई थी कि जश्न saffron organised in Pulwama to promote Kashmiri saffron. Kashmiri saffron को प्रमोट करने के लिए जम्मू एंड कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन ने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था, जश्न सैफरॉन, ठीक है। इससे क्या होगा? इससे जो कश्मीरी सैफरॉन है इसको प्रमोट किया जाएगा in the markets world wide, ठीक है। और जो हार्वेस्टिंग सीजन है सैफरॉन का, उसको भी welcome किया गया था इस जश्न सैफरॉन में, इस इवेंट में, ठीक है।
इसके बाद गुच्छी मशरूम, जिसको, जिसका साइंटिफिक नेम है मॉर्शेला एस्क्यूलेंटा, और इसको कॉमनली बोलते हैं मोरेल, और जो भद्रवाही डायलेक्ट है इसको भद्रवाही डायलेक्ट में बोलते हैं ठुनथू, ठुनथू, ठीक है। ये वाइल्ड मतलब ऐसे फॉरेस्ट्स में ग्रो होता है, इसको कोई ग्रो नहीं करता है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है these mushrooms are grown in Doda district, इनको कोई एक आदमी ग्रो नहीं करता है, they grow in the wild, ठीक है। फॉरेस्ट्स वगैरह में ये खुद ही अपने आप ही ग्रो होते हैं। And they are priced at over twenty thousand rupees पर के जी। एक के जी की कीमत ट्वेंटी थाउजेंड से भी ज्यादा होती है। अगर आप ये इमेज देखोगे, ये है गुच्छी मशरूम, ठीक है। और इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी होती हैं एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज भी होती है, ठीक है। ये मैं यहां से हटा देता हूं, आप इसको ठीक से एक बार देख लो, ठीक है। इसको बोलते हैं गुच्छी मशरूम। और रिसेंट में एक न्यूज क्या आई थी, न्यूज आई थी GI tag has been sought for India's costliest mushroom. और वो कौन सा मशरूम है? गुच्छी मशरूम। और ये कहां पे पाया जाता है? ये पाया जाता है डिस्ट्रिक्ट डोडा में, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। इसको जीआई टैग मिला नहीं है, लेकिन जीआई टैग की मांग की गई है इंडियाज कॉस्टलीएस्ट मशरूम यानी कि गुच्छी मशरूम के लिए। इस पे फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट में क्वेश्चन आया था कि कौन सा प्रोडक्ट है जिसके लिए जीआई टैग की मांग की गई है, वो क्या है? वो है गुच्छी मशरूम, ठीक है। एक और न्यूज आई थी कि डोडा में पर्पल रेवोल्यूशन आया है, ठीक है। और ये पर्पल रेवोल्यूशन क्या है? ये है 500 farmers across villages in Doda district, उनकी इनकम क्वाड्रपल्ड यानी कि फोर टाइम्स उनकी इनकम बढ़ गई, फोर टाइम्स उनकी इनकम बढ़ गई। किनकी? 500 farmers across different villages in Doda district. क्यों? क्योंकि उन्होंने शिफ्ट किया फ्रॉम मेज टू लेवेंडर, यानी कि पहले वो मेज उगा रहे थे, अब उन्होंने मेज नहीं उगाया, अब उन्होंने क्या लगाया अपने फील्ड्स में? लेवेंडर, ठीक है। और इसी को बोलते हैं पर्पल रेवोल्यूशन। क्यों? क्योंकि, अ, लेवेंडर के उगाने से, लेवेंडर के कल्टीवेट करने से जो 500 फार्मर्स थे उनकी इनकम 4 टाइम्स इंक्रीज हो गई, ठीक है। और ये इनिशिएटिव किसके अंडर लिया गया था? अरोमा मिशन। जो सी एस आई आर है, council of scientific and industrial research and Indian institute of integrative medicine Jammu, triple I I, triple I M, ठीक है, जम्मू, ये दो बॉडीज हैं जो रेस्पॉन्सिबल हैं for making purple revolution under the aroma mission a success. इन दो बॉडीज ने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इस अरोमा मिशन को सक्सेसफुल बनाने में, ठीक है। ये पर्पल रेवोल्यूशन किससे एसोसिएटेड है? ये एसोसिएटेड है लेवेंडर से। ये जो जेके, जेकेपीएससी ने असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज का एग्जाम कंडक्ट किया था, उसमें ये क्वेश्चन आया था कि पर्पल रेवोल्यूशन किससे एसोसिएटेड है, तो किससे एसोसिएटेड है? लेवेंडर से, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है।
और जो ये लेवेंडर क्रॉप है, ये आप इस इमेज में देख सकते हो, इसको गर्ल को नहीं देखना है, जो उसके सामने ये जो जिसको ये स्मेल कर रही है यही है लेवेंडर, ठीक है। और इस लेवेंडर प्लांट से लेवेंडर ऑयल बनता है, इसका प्रोडक्ट है। It sells for at least ten thousand rupees per litre. Lavender oil की मार्केट में क्या प्राइस है? टेन थाउजेंड रुपीज पर लीटर, ठीक है। और लेवेंडर ऑयल से एक लेवेंडर वाटर सेपरेट किया जाता है and it is used to make incense sticks, यानी कि अगरबत्तियाँ लेवेंडर वाटर से प्रिपेयर की जाती हैं, ठीक है। और hydrosol it is formed after distillation from the flowers, और इसको सोप्स और रूम फ्रेशनर्स में यूज किया जाता है। हाइड्रोसॉल ये भी लेवेंडर प्लांट से मिलता है, ठीक है, इसको भी इसी से बनाया जाता है। जम्मू एंड कश्मीर इंडिया में किस किस चीज का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, मतलब एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में, इसको हम देखेंगे। सबसे पहले एप्पल, यानी कि Jammu and Kashmir is the largest producer of apple in India. Jammu and Kashmir is the largest producer of saffron in India. Jammu and Kashmir is the largest producer of pear in India. Jammu and Kashmir is the largest producer of walnut in India, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और Jammu and Kashmir state has been declared as agri export zone for apples and walnut. Jammu and Kashmir state को डिक्लेयर किया गया एग्री एक्सपोर्ट जोन एप्पल्स और वॉलनट्स के लिए, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और corn, millets, pulses, cotton, tobacco along with rice, ये मेन समर क्रॉप्स हैं जम्मू एंड कश्मीर के, ठीक है। कौन कौन से? Corn, millets, pulses, cotton, tobacco along with rice, they are the main summer crops of Jammu and Kashmir. और wheat and barley are the cheap spring crops of Jammu and Kashmir, ठीक है। ये पॉइंट भी आपको एज इट इज याद करना है। और जो सोयाबीन है इसको कश्मीरी में बोलते हैं निकमुट। Soybean is known as निकमुट इन कश्मीर, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। एक न्यूज आई थी बीच में कि two day apple festival was celebrated in Kashmir, ठीक है, two day apple festival was celebrated in Kashmir. और इस एप्पल फेस्टिवल को कहां पे सेलिब्रेट किया गया? एप्पल फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया on the banks of Dal Lake, on the banks of Dal Lake, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखोगे वो क्या है, जो ये हॉर्टिकल्चर है, ठीक है, हॉर्टिकल्चर है, जो हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस मिलता है फ्रूट्स वगैरह, they account for eight percent of the GDP of Jammu and Kashmir. Horticulture accounts for eight percent of GDP of Jammu and Kashmir. और इसकी वैल्यूएशन है एट थाउजेंड करोड़, यानी कि एट थाउजेंड करोड़ जनरेट होते हैं हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट से हर साल, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मुझे ऐसे ही याद आ गया बीच में।
इसके बाद एक और न्यूज आई थी, वो ये थी कि एक एनएसएस यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल सर्वे कंडक्ट किया गया, ठीक है। और इसमें क्या पाया गया? इसमें यह पाया गया कि जो जम्मू एंड कश्मीर है it is among top five states और यूटीज जहां पे हाईएस्ट फार्मर इनकम है, ठीक है। क्या न्यूज क्या थी? न्यूज थी Jammu and Kashmir among top five states slash UTs having highest farmer income. अगर हम नेशनल एवरेज की बात करें यानी कि नेशनल लेवल पे जो फार्मर्स हैं उनकी एवरेज इनकम क्या है, ठीक है, वो है ten thousand two hundred and eighteen rupees, ten thousand two hundred and eighteen rupees, ठीक है। और जो जम्मू एंड कश्मीर के फार्मर्स हैं उनकी जो एवरेज मंथली इनकम है उनकी कितनी है? उनकी है eighteen thousand nine hundred and eighteen rupees. ये जम्मू एंड कश्मीर के फार्मर्स की एवरेज मंथली इनकम है, कितनी है? Eighteen thousand nine hundred and eighteen rupees. और जो नेशनल एवरेज है, नेशनल एवरेज कितना है? Ten thousand two hundred and eighteen rupees. यानी कि जो जम्मू एंड कश्मीर के फार्मर्स हैं उनकी एवरेज मंथली इनकम 46% ज्यादा है as compare to national average. ये पॉइंट भी आपको याद रखना है एग्जाम पर्पस के लिए, ठीक है। और इसके बाद एक और न्यूज आई थी, वो थी twelve districts get nod for horticulture cluster development pilot programme, ठीक है। बारह डिस्ट्रिक्ट्स को पायलट प्रोग्राम के लिए चूज किया गया हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट में। हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट का जो पायलट प्रोग्राम था उनमें ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट्स को सेलेक्ट किया गया और उन ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट्स में एक डिस्ट्रिक्ट है शोपियां जम्मू एंड कश्मीर और किन्नौर हिमाचल प्रदेश, इनको एप्पल्स के लिए सेलेक्ट किया गया क्लस्टर, ठीक है, जहां पे क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम को लॉन्च किया जाएगा। यानी कि जो पायलट प्रोग्राम चलाया गया horticulture, horticulture cluster development, development का, ठीक है, उसमें पहले जो पायलट प्रोजेक्ट है उसमें ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट किया गया और उसमें जम्मू एंड कश्मीर से शोपियां को सेलेक्ट किया गया और किन्नौर हिमाचल प्रदेश से सेलेक्ट किया गया फॉर एप्पल। आप चाहो तो बाकी के दस डिस्ट्रिक्ट्स भी देख सकते हो, लेकिन हमारा काम सिर्फ इन दो डिस्ट्रिक्ट्स को देखना है, ठीक है। टोटल कितने क्लस्टर बनाने हैं? 53 क्लस्टर्स बनाने हैं, लेकिन पायलट फेज के लिए ट्वेल्व, अ, डिस्ट्रिक्ट्स को या ट्वेल्व क्लस्टर्स को आइडेंटिफाई किया गया, उनमें से एक शोपियां जम्मू एंड कश्मीर भी है फॉर एप्पल, ठीक है। अब हम देखते हैं tricks to remember kharif, rabi and zaid crops, ठीक है।
सबसे पहली ट्रिक हम देखेंगे खरीफ क्रॉप्स को हम कैसे याद करें, ठीक है। इसके लिए ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है कि आपको ये, ये सेंटेंस आपको याद रखना है। सेंटेंस क्या है? सेंटेंस है राइस, कॉर्न एंड शुगर खा के ग्राउंड पे कॉटन के बिस्तर, कॉटन का बिस्तर बिछा के सोया एंड आराम मिला। यानी कि फिर से एक बार, राइस, कॉर्न एंड शुगर खा के ग्राउंड पे कॉटन का बिस्तर बिछा के सोया एंड आराम मिला। यानी कि राइस से राइस, कॉर्न से कॉर्न या मेज, शुगर से शुगर केन, ग्राउंड से ग्राउंड नट, कॉटन से कॉटन, सोया से सोयाबीन, आराम से अरहर एंड मिला से मिलेट्स, ठीक है। आप इस सेंटेंस को याद करो और उसके बाद जो यहाँ पे कोड्स हैं आप उनको मैच करने की कोशिश करो कि इस वर्ड का क्या मीनिंग है। राइस, कॉर्न और शुगर खा के ग्राउंड पे कॉटन का बिस्तर बिछा के सोया एंड आराम मिला। यानी कि राइस, कॉर्न यानी कि maize, sugar cane, groundnut, cotton, soybean, arhar and millets, ये सारे खरीफ क्रॉप्स हैं। एग्जाम में आपको कभी क्वेश्चन मिलेगा, चार ऑप्शंस दिए होंगे और आपको इन चार ऑप्शंस में से आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा क्रॉप खरीफ क्रॉप है। इसीलिए आपको ये सात आठ एग्जाम्पल्स खरीफ क्रॉप की याद करनी है, ठीक है। I hope इस ट्रिक से अब आपको आसानी होगी याद करने में और आप इस क्वेश्चन को एग्जाम में आंख बंद करके सॉल्व कर लोगे। दूसरी, दूसरी ट्रिक क्या है? दूसरी ट्रिक है रबी क्रॉप्स के लिए, और इनके लिए ट्रिक क्या है? ट्रिक है डब्ल्यू बी सी यानी कि व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स जो कि ब्लड में होते हैं, अगर वो लो है यानी कि अगर वो कम है तो आपको क्या करना है, उस डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी को खत्म करने के लिए आपको 50 ग्राम मस्टर्ड का जूस पीना है एंड पोटैटो खाना है। यानी कि व्हाइट ब्लड कार्पसल्स अगर आपकी कम है यानी कि लो है तो आपको 50 ग्राम मस्टर्ड का जूस पीना है एंड पोटैटो खाना। ये एक ट्रिक है, ये कोई इसमें लॉजिक नहीं है, it is just a thumb rule to remember rabi crops. तो ट्रिक क्या है? ट्रिक है डब्ल्यू बी सी लो है तो 50 ग्राम मस्टर्ड का जूस पियो और पोटैटो खाओ। डब्ल्यू से वीट, बी से बार्ले, सी से चिकपी, एल से लिनसीड, ओ से ओट्स, ग्राम से ग्राम, मस्टर्ड से मस्टर्ड एंड पोटैटो से पोटैटो, ठीक है। बहुत ही आसान ट्रिक है। डब्ल्यू बी सी लो है तो 50 ग्राम मस्टर्ड का जूस पियो और पोटैटो खाओ। डब्ल्यू से वीट, बी से बार्ले, सी से चिक, चिकपी, एल से लिनसीड, ओ से ओट्स, फिर gram, mustard and potato as it is, ठीक है। ये ट्रिक आपको हेल्प करेगी रबी क्रॉप्स को याद करने में, because exam में आपको चार एग्जाम्पल्स दी होंगी, चार ऑप्शंस दिए होंगे और उनमें से आपको बताना है कि इनमें से रबी क्रॉप कौन सा है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। और लास्ट में आते हैं जैद क्रॉप। आप चाहो तो इनके लिए भी ट्रिक बना सकते हो, मैंने उन दो के लिए बनाई थी, तो आप अपने, अपनी मतलब मेमोराइज करने के लिए या याद रखने के लिए एग्जाम के लिए आप यहाँ भी एक ट्रिक बना सकते हो। वैसे ज़रूरत नहीं है because यहाँ पे है pumpkin, watermelon, musk melon, cucumber and bitter gourd, ठीक है। ये पांच आपको जैद क्रॉप्स के लिए एग्जाम्पल्स याद रखनी है।
इंग्लिश में एक कोट है जिसको बोलते हैं he is as cool as cucumber, ठीक है। और एक कोट मुझे याद आ रही है, वो है अन पोश तेल येल वन पोश, अन पोश तेल येल वन पोश। ये कोट किसने बोली है? ये बोली है शेखुल आलम अलैहि रहमान ने। अन पोश तेल येल वन पोश। इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या है? इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन ये है कि food is subservient to forests, food is subservient to forests, यानी कि अगर फॉरेस्ट्स होंगे तभी हम, तभी हमारा जो फूड है वो भी हमें मिलेगा, यानी कि वो भी हम तभी ग्रो, ग्रो कर पाएंगे जब फॉरेस्ट्स होंगे, ठीक है। यानी कि फॉरेस्ट्स बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं हमारी लाइफ में। अगर कभी एग्जाम में आता है कि अन पोश तेल ये वन पोश किसने बोला है या ये किसका कोट है, ये किसका कोट है? शेखुल आलम अलैहि रहमा, जिनका दूसरा नाम है अलमदार कश्मीर या जिनको बोलते हैं नुंद ऋषि, ठीक है, या शेख नूरुद्दीन नूरानी, इनके बहुत सारे नाम हैं, ठीक है, काफ़ी बड़े सेंट रह चुके हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कुछ सैंपल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? Which among the following are the chief spring crops of Jammu and Kashmir? ये क्वेश्चन हमने देखा और वहां पे हमने क्या देखा, हमने पढ़ा, हमने पढ़ा कि wheat and barley are the chief, are the chief spring crops of Jammu and Kashmir. दूसरा क्वेश्चन क्या है? Which among the following group of crops are grown in India during the kharif season. अभी मैंने दो स्लाइड्स पहले आपको खरीफ क्रॉप्स को याद करने के लिए ट्रिक बताई, और ट्रिक क्या थी? ट्रिक थी राइस, कॉर्न और शुगर खा के ग्राउंड पे कॉटन का बिस्तर बिछा के सोया एंड आराम मिला, यानी कि rice, corn, sugar cane, groundnut, cotton, soybean, arhar and millets. ये सारी एग्जाम्पल्स है किसकी? खरीफ क्रॉप की। आप ये ट्रिक याद करो, ठीक है, और इस क्वेश्चन को आप खुद से अटेम्प्ट की, अटेम्प्ट करने की कोशिश करो, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ देता हूं। Halman is a variety of dash fruit grown in the areas of Jammu and Kashmir. ये भी हमने पढ़ा कि हलमन, रक्से कार्पो, ठीक है, Quetta and Newcastle, these are some important varieties of apricot grown in the areas of Jammu and Kashmir, specially Ladakh, जो पहले जम्मू एंड कश्मीर का पार्ट हुआ करता था, ठीक है। ये क्वेश्चन भी हो गया, ठीक है। Bauer Hardy is a variety of dash fruit cultivated in Jammu and Kashmir. ये भी हमने पढ़ा कि it is a variety of pear grown in Jammu and Kashmir. Pear की और दो वैरायटीज मैंने आपको बताई थी, अगर आपको याद है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हो, ठीक है। चलो मैं ही बता देता हूं, एक है नाक और दूसरा है बाबू गोशा, और इसमें भी बाबू गोशा काफी ज्यादा कल्टीवेट किया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में, कितना? 50 टू 60%, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। और कौन से एरियाज हैं जो फेमस हैं, अ, पियर के लिए, वो हैं, एक है उड़ी इन बारामूला एंड दूसरा है बडगाम, ठीक है।
Dash crop in Jammu and Kashmir is referred as tamul, यानी कि कश्मीरी में तमुल किसको बोलते हैं? वो बोलते हैं राइस को, ठीक है। How is saffron a cash crop locally called in Kashmiri language? Saffron को कश्मीरी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, ये भी मैंने आपको अपने lecture के दौरान बताया। अगर आपके कान खुले थे उस टाइम पे, मैंने आपको बोला था कि सैफरान को कश्मीरी में क्या बोलते हैं, कोंग। इसका और एक नाम है केसर, कभी-कभी इसको बोलते हैं ज़ैफरान और कभी-कभी बोलते हैं कोंगपोश, ठीक, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। Golden delicious is a variety of dash fruit, ठीक है, which is cultivated in Jammu and Kashmir. ये भी मैंने आपको बताया कि गोल्डन डिलीशियस, क्रिम्जन, बल्गेरियन, ठीक है, Maharaji, Ambri, these are all varieties of apple. All right. Dash is a crop which is used both as food and fodder in India. कौन सा क्रॉप है जो इंसान भी खाते हैं और एनिमल्स भी खाते हैं, वो है मेज, ठीक है। Which of the following is a kharif crop cultivated in India? आप इसको भी वही ट्रिक याद करके इस क्वेश्चन को भी आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करो, ठीक है। Which among the following is one of the major rabi crops cultivated in Jammu and Kashmir? इस क्वेश्चन को भी आप जो ट्रिक नंबर टू है उसको याद करो और इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करो। दूसरी ट्रिक क्या थी, एक बार मैं फिर से रिवाइज कर, करा देता हूं आपको। वो थी डब्ल्यू बी सी लो है तो पचास ग्राम, पचास ग्राम मस्टर्ड का जूस पियो और पोटैटो खाओ, यानी कि wheat, barley, chickpea, linseed, oats, gram, mustard and potato, ठीक है। आप, आप खुद से ये ट्रिक याद करो और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करो। वैसे मैंने ऑलरेडी बता दिया है, लेकिन फिर भी आप प्रैक्टिस के लिए इस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करने की कोशिश करो। Lachha and Guchhi are the forms of which of the following species that is a prominent ingredient of the Kashmiri cuisine, ठीक है, ये भी मैंने आपको बताया। Lachha, Mongra and Guchhi are the three varieties of saffron grown in Kashmir. तो इसका क्या आंसर आएगा, सैफरॉन। ये मेरा ही पेपर है जो फर्स्ट मार्च को क्लास फोर्थ का जो पेपर मैंने दिया था, ये उसी पेपर से मैंने क्वेश्चन लिया है। लास्ट क्वेश्चन क्या है? लास्ट क्वेश्चन है where is the headquarter of Food and Agriculture Organisation located, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पे लोकेटेड है। एक ट्रिक मैं और आपको बता देता हूं, एक है world food programme, world food programme, और दूसरा क्या है, दूसरा है, दूसरा है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि दो ऑर्गेनाइजेशंस हैं ये अलग-अलग, ठीक है। इ-, इन दोनों का जो हेडक्वार्टर है वो लोकेटेड है कहां पे, वो लोकेटेड है रोम, यानी कि जो इटली की कैपिटल है।
यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और food and agriculture agriculture organisation, इन दोनों का हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? रोम में। और आप ट्रिक से कैसे याद रखोगे? आप ये याद रखोगे कि आ, मेरे रोम रोम में खाना बसा है, मेरे रोम रोम में खाना बसा है, यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम इसमें भी खाना, and food and agriculture organisation इसमें भी खाना, यहाँ पे भी फूड आया, यहाँ पे भी फूड आया। जब आप ये ट्रिक याद रखोगे कि मेरे रोम रोम में खाना बसा है, यानी कि world food food programme and food and agriculture organisation, इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? रोम में। एग्जाम में जब आप ये ट्रिक याद करने की कोशिश करोगे आपको याद आ जाएगा आ जाएगा कि इन दोनों हेड ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है। ठीक है, I hope आपने Crops of J&K में आज बहुत कुछ नया सीखा होगा, and I am sure about it. ठीक है, तो thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो hit like, share and subscribe. ठीक है, आप इन मेरे जो वन शॉट वीडियोस हैं जम्मू एंड कश्मीर जीके पे, आप इनको अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जो जम्मू एंड कश्मीर के different exam, Jammu and Kashmir service selection board के डिफरेंट एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं फॉर द लार्जर बेनिफिट, उनको भी हेल्प हो जाए। Maybe they are not aware about my channel, आप अपने फ्रेंड्स को मेरे वीडियो शेयर करो, ठीक है, ताकि उनको भी फ़ायदा मिले। ठीक है, तो टेक केयर एंड बहुत जल्द मैं आपसे फिर मिलूँगा दूसरी क्लास में, जिसमें हम कोई और One Shot Video करेंगे किसी और टॉपिक पे। ठीक है, तब तक के लिए टेक केयर एंड फी अमान अल्लाह।